टुसू पर्व jharkhand के पंचपरगना का सबसे महत्वपूर्ण पर्व है। यह जाड़ों में फसल काटने के बाद 15 दिसंबर से लेकर मकर संक्रांति तक लगभग एक महीने तक मनाया जाता है। टुसू का शाब्दिक अर्थ कुंवारी है। टुसू पर्व को धूमधाम से मनाने के पीछे कई कई कहानियां प्रचलित हैं। कहा जाता है कि टुसू एक गरीब कुर्मी किसान की अत्यंत सुंदर कन्या थी। यह इतनी सुंदर थी कि धीरे धीरे पूरे राज्य में उसकी सुंदरता का बखान होने लगा। एक क्रूर राजा के दरबार में भी उसकी सुंदरता की खबर फैल गई। उसकी सुंदरता की कहानी सुनकर राजा उससे शादी करने को बेचैन हो गया और कन्या को प्राप्त करने के लिए उसने षड्यंत्र रचना शुरू कर दिया। उस वर्ष राज्य में भीषण अकाल पड़ रहा था। किसान लगान देने की स्थिति में नहीं थे। इस स्थिति का फायदा उठाने के लिए राजा ने कृषि कर दोगुना कर दिया। गरीब किसानों से जबरन कर वसूली का राज्य आदेश दे दिया। पूरे राज्य में हाहाकार मच गया। टुसू ने किसान समुदाय के साथ एक संगठन खड़ा कर राजा के आदेश का विरोध करने का आह्वान किया। राजा के सैनिकों और किसानों के बीच भीषण युद्ध हुआ। हजारों किसान मारे गए। टुसू भी सैनिकों की गिरफ्त में आने वाली थी। उसने राजा के आगे घुटने टेकने के बजाय जल समाधि लेकर शहीद हो जाने का फैसला किया और उफनती नदी में कूद गई। टुसू की इस कुर्बानी की याद में टुसू पर्व मनाया जाता है और टुसू की प्रतिमा बनाकर नदी में विसर्जित कर श्रद्धांजलि अर्पित किया जाता है। टुसू कुंवारी कन्या थी, इसलिए इस पर्व में कुंवारी लड़कियों की ही भूमिका अधिक होती है। वैसे तो jharkhand के सभी पर्व त्यौहार प्रकृति से जुड़े हुए हैं, लेकिन टुसू पर्व का महत्व कुछ और ही है। यह पर्व jharkhand के अलावा पश्चिम बंगाल के पुरुलिया, मिदनापुर और बांकुड़ा जिलों में, साथ ही उड़ीसा के क्योंझर, मयूरभंज, बारीपदा जिलों में मनाया जाता है। इस उत्सव को अगहन संक्रांति 15 दिसंबर से लेकर मकर संक्रांति 14 जनवरी तक इसे कुंवारी कन्याओं के द्वारा टुसू पूजन के रूप में मनाया जाता है। घर की कुंवारी कन्याएं प्रतिदिन संध्या समय में टुसू की पूजा करती हैं। कुरमाली भाषा परिषद के अध्यक्ष राजा राम महतो ने बताया कि अगहन संक्रांति के दिन गांव की कुंवारी कन्याएं टुसू की मूर्ति बनाती हैं। इस मूर्ति के चारों ओर सजावट करती हैं और फिर धूप दीप के साथ टुसू की पूजा करती हैं। मकर संक्रांति के दिन टुसू पर्व मनाया जाता है और फिर उसके अगले दिन इसे नदी में प्रवाहित किया जाता है। मकर संक्रांति के एक दिन पहले पुरुषों द्वारा बिना बाजी का मुर्गोत्सव मनाया जाता है, जिसे बावड़ी कहा जाता है। इस उत्सव से लौटने के उपरांत सारी रात लोग गाते बजाते हैं।
सुबह सभी ग्रामीण मकर स्नान के लिए नदी पहुंचते हैं। स्नान के दौरान गंगा माई का नाम लेकर मिठाई भी बहाते हैं। उत्सव और मेला का आनंद लेने के बाद tusu का विसर्जन गाजे बाजे के साथ कर दिया जाता है।